तो चौथा पॉइंट हम डिस्कस कर रहे थे। चौथे पॉइंट के अंदर ये है कि आपने एक साइंटिफिक कैलकुलेटर साथ रखना है और एक बॉल पेन और एक ब्लैंक पेपर रखना है। अब साइंटिफिक साइंटिफिक कैलकुलेटर्स का जैसे मैंने आपको पहले बता दिया है कि क्या करना है। अभी बॉल पेन और ब्लैंक पेपर के बारे में मैं आपको ये बताता चलूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट ये सोचते हैं कि कंप्यूटर के ऊपर पेपर है तो बॉल पेन या ब्लैंक पेपर की ज़रूरत नहीं है। आप ब्लैंक आप बॉल पेन तो खुद ले जाएँ, ब्लैंक पेपर आपको वहाँ पे भी अवेलेबल होते हैं, सेंटर पे भी अवेलेबल है। अगर आप घर में बैठे हैं तो आपने ज़रूर साथ रखना है। तो आपने करना क्या है इनका, अगर तो आप घर पे हैं तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन के अंदर आपको ब्लैंक पेपर और बॉल पेन चाहिए होगी। अगर आप सेंटर के अंदर हैं तो सेंटर के अंदर क्या होता है, सारे क्विजेज जो है उनके लिए लमसम टाइम होता है। आपने ये नहीं है कि 90 सेकंड का एक क्वेश्चन है उसके आगे मूव करना है, ऐसे नहीं है। वहाँ पे लमसम टाइम मिला होता है, उसी के अंदर आपने शॉर्ट क्वेश्चन करने होते हैं और उसी के अंदर आपने जो है एमसीक्यूज करने होते हैं। तो आपने टाइम सेव करना, वहाँ पे टाइम मैनेजमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है। टाइम मैनेज नहीं करेंगे तो एंड में आपके पास टाइम नहीं बचेगा। आपने टाइम मैनेजमेंट करने का मैं आपको एक छोटा सा तरीका बताऊँ जो कि अक्सर लोग इग्नोर करते हैं। वो ये करना है आपने कि जब आपने एमसीक्यूज करने हैं कि आप जब सपोज कि आपने फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट किया, सेकंड अटेम्प्ट कर लिया, थर्ड कर लिया, एमसीक्यूज आप करते जा रहे हैं, तो आप हो सकता है चार पांच क्वेश्चन के बाद एक कोई ऐसा एमसीक्यूज आ जाए जो आपको नहीं आता होगा। तो आपने क्या करना है, उसको आप नेक्स्ट तो कर लेना है, लेकिन नेक्स्ट करने से पहले आपने फोर नंबर पॉइंट अपने ब्लैंक पेपर के ऊपर नोट कर लेना है। आपने अभी इसी तरह आगे चलते जाना है, सिक्स सेवन एट टेन, आपको फिफ्टीन मिस हो गया, फिफ्टीन आपको नहीं आ रहा, आपने नोट कर लेना, ऑनवर्ड ऑनवर्ड चलते रहना है। वहाँ पे क्या होता है कि मिड के अंदर या फाइनल के अंदर आपको बैक एंड फोर्थ मूव करने की इजाज़त होती है। यहाँ पे आपने जब VU L M S पे अपने घर में बैठ के आप अटेम्प्ट कर रहे होते हैं क्विज, तो उसमें आप बैक एंड फोर्थ नहीं जा सकते, आपने जस्ट फॉरवर्ड जाना होता है, बैक आप आ नहीं सकते। लेकिन फाइनल या मिड में ऐसे नहीं होता, आप वहाँ पे बैक एंड फोर्थ मूव कर सकते हैं। आपने अगर एक क्वेश्चन नहीं आता आप छोड़ दो उसको, आगे चले जाओ। जब एंड में आप जब टाइम बच जाए तो आप फिर आके वापस आके उनको दोबारा सोच के अटेम्प्ट कर लो। तो ये बॉल पॉइंट और ब्लैंक पेपर आपके साथ टाइम मैनेज करेगा आपके लिए। वो कैसे करेगा, आपने फोर नंबर क्वेश्चन छोड़ा था जैसे हमने डिस्कस किया, फिफ्टीन छोड़ा, सपोज के ट्वेंटी फाइव छोड़ा, आप छोड़ते जाए छोड़ते जाए, एंड में क्या होगा जब आपके पास टाइम भी, टाइम एंड में आपको पता है पेपर के एंड में टाइम बहुत थोड़ा सा बच जाता है। टाइम जब थोड़ा सा बच जाता है तो आपने आ, आपके पास आपके पास अगर बॉल पेन और पेपर आपने यूज़ नहीं किया तो आप क्या होगा, उन क्वेश्चन को ढूंढेंगे। वहाँ पे 45 ऑलमोस्ट एमसीक्यूज होते हैं, 45 में से आपको सपोज कि आप चार से पाँच एमसीक्यूज छोड़े तो आप 45 में कहाँ से ढूंढेंगे चार से पाँच, जबकि एंड में टाइम भी शॉर्ट होता है। तो क्या होगा कि आपने ये वाले पॉइंट जो है ना अपने पेपर पे नोट करके रख लेने हैं कि ये ये वाले एमसीक्यूज मैंने छोड़े हुए हैं, तो वो आपने फ़ौरन उस पर जाके क्लिक करके नीचे एक बार बनी आ रही होती है, आपने जस्ट उसके ऊपर क्लिक करना है और उस क्वेश्चन के ऊपर जाके दोबारा अटैम्प्ट कर लेना है। तो हार्डली आपको एंड में फिर दो से तीन या पाँच मिनट भी आगे बच जाए तो आप वो सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है टाइम मैनेजमेंट के एतबार से और क्वेश्चन को अटैम्प्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप तीनों चीज़ें अपने साथ रखें। एंड में मैं आपको फिर वही कहूँगा कि बहुत सिंपल है और ये देखें कि मैंने जस्ट टू आवर्स के अंदर आपको बता रहा हूँ कि जस्ट टू आवर्स आप ये वाली इंस्ट्रक्शन फॉलो कर लें, इंशाअल्लाह आप कोई भी मुश्किल नहीं है कि आप फोर CGPA ले लें, क्योंकि रिलेटिव मार्किंग है। और ये मेरी आप लोगों तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो आप अपने जूनियर्स के साथ ज़रूर शेयर करें जो कि न्यू न्यू VU में आ रहे हैं, उनको पता नहीं होता कहाँ से हैंड आउट से लेने हैं, कहाँ से वीडियो से लेनी है, कैसे पेपर अटैम्प्ट करना है, कैसे क्विज अटैम्प्ट करने हैं और एटसेट्रा एटसेट्रा। ये सारे वीडियोस होपफुल होपफुली कि ये वीडियो जो है न्यू कमर्स हैं उनके लिए बड़ी हेल्पफुल होगी और उम्मीद है कि उन लोगों के लिए भी हेल्पफुल जिनको मार्क्स से लेने में थोड़ी मुश्किल हो रही है। एंड में मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मेरी वीडियो देखी। Thank you, अल्लाह हाफिज़।